हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस ग्लास बॉटल को डेकोरेट करने वाले हैं। तो मेरे पास एक ग्रीन लेस का एक पीस पड़ा हुआ था कुछ इस तरीके से, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसको बॉटल में डेकोरेट किया जाए और आप लोगों को दिखाया जाए। तो देखिए इस लेस को अब हमें पेस्ट करना है। तो उसको पेस्ट करने के लिए हम यूज़ करेंगे फेविकॉल एस एच। आप चाहें तो एम आर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एम आर थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में होता है ज़्यादा और ये थोड़ा सा हार्ड होता है, तो ये स्टिक जल्दी होगा। तो एस एच का अगर आप यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा बॉटल में। तो इसलिए एस एच का मैं यूज़ कर रहा हूँ कि जिससे ये जल्दी पेस्ट हो जाए। तो इस तरीके से देखिए ग्रीन कलर की जो लेस मैंने ले रखी है, आपके पास अगर कोई भी लेस है या आप मार्केट से भी ले आ सकते हैं, तो कलर का देखिए कोई वो मैटर नहीं है। कलर तो मेरे पास ग्रीन रखा हुआ था इसलिए मैंने ग्रीन का यूज़ कर लिया। आप कोई भी कलर का यूज़ कर सकते हैं या फिर इस तरीके की नेट भी आप ले सकते हैं, जो मैं आज आपको इस तरीके के दिखाने वाला हूँ, डिज़ाइन बनाने वाला हूँ। तो ज़रूरी नहीं कि सेम डिज़ाइन आप लोगों को मिल जाए मार्केट में या आपके पास अवेलेबल हो या नहीं हो, बट इस तरीके से मैं आपको इस वीडियो के थ्रू इस तरीके से बताना चाह रहा हूँ कि इस लेस का पीस हो या फिर आपके पास कोई भी नेट हो, तो इस तरीके से कोई भी डिज़ाइन वाला हो तो उसे आप इस तरीके से पेस्ट कर सकते हैं। जो आज मैं आपको एक नया तरीके का डिज़ाइन बताने वाला हूँ, तो उसको ध्यान से देखिए। मैंने पूरे ही इसमें बॉटल में फेविकॉल लगा के इसको अच्छे तरीके से इसको मैं पेस्ट कर ले रहा हूँ। तो इस लेस के मेरे पास दो पीस रखे हुए थे, तो एक नीचे बॉटम में मैंने लगा दिया है और एक ऊपर भी मुझे लगाना है। तो इस तरीके से आप लोगों को यूज़ करना है। तो अभी मैं फर्स्ट आपको नीचे लगा के पेस्ट करके दिखा रहा हूँ कि पूरा ही आपको फेविकॉल अच्छे तरीके से लगाना है। ऐसा नहीं है कि फेविकॉल आप कहीं भी लगाएं और वो अच्छे तरीके से पेस्ट ना हो। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि आप जब भी कोई भी वर्क करें तो अच्छे तरीके से उस चीज़ को पेस्ट करें, जो आपको लॉन्ग टाइम के लिए आपके लिए बेनिफिट रहे बॉटल में। क्योंकि देखिए मैं बॉटल में कभी भी जो डेकोरेट करता हूँ वो हमेशा चीज़ जो होती है परमानेंट रहती है, क्योंकि मैं बॉटल को सेल भी करता हूँ। इसलिए मैं वैसे ही आपको लोगों को बताता हूँ कि कभी भी आप बॉटल इस तरीके से डेकोरेट करें तो उसको ऐसा टेम्परेरी मत करिए, उसको परमानेंट बनाइए, ताकि आप बॉटल को अगर आपको कभी सेल भी करना हो या उसको वॉश करना हो, कुछ भी करना हो, तो आप उसको आराम ईजिली कर सकते हैं। अब जैसे मैंने नीचे पूरा पेस्ट कर लिया है, तो उसी की तरह दूसरा पीस भी जो इसी के बराबर है उसको भी मैं ऊपर पेस्ट कर लूँगा। तो कोई इस तरीके से मुझे डिज़ाइन देना है। तो देखिए मैंने इस तरीके से दोनों ही पीसेस को पेस्ट कर चुका हूँ। तो अब हमें इसमें करना है वाइट प्राइमर। तो देखिए बर्जर का वाइट प्राइमर हम यूज़ करेंगे। चाहे तो आप देखिए कंपनी कोई भी ले सकते हैं, बर्जर मैंने इस तरीके से बता रहा हूँ क्योंकि ये ज़्यादा थोड़ा सा बजट में आ जाता है, तो आप बर्जर का वाइट प्राइमर का यूज़ कर सकते हैं। और एक स्पंज फॉर्म की हेल्प से इस पूरी ही बॉटल को आपको अप्लाई करना है। तो देखिए जो ये प्राइमर हम करते हैं सिंगल कोट पे ही हमें नहीं रोकना है, हमें दो कोट करने होते हैं। दो कोट से तीन कोट हमें इसमें करने ही होते हैं, क्योंकि देखिए पूरा हमें लेस को वाइट करना है। लेस कोई भी कलर की हो कोई मायने नहीं रखता, बस हमें प्राइमर करना होता है। उसके बाद फिर हम अपने हिसाब से उसमें कलर करेंगे। तो इस तरीके से आप कोई भी इसमें डिज़ाइन को पेस्ट करने के बाद इसमें वाइट प्राइमर को कर दीजिए, क्योंकि देखिए वाइट प्राइमर हम कर देते हैं तो हमें एक्रेलिक कलर करने में काफ़ी ईजी रहता है। तो इस तरीके से देखिए मैंने तीन कोड इसमें वाइट प्राइमर के करे हैं। अब इसके बाद हम कोई भी एक्रेलिक कलर का यूज़ कर सकते हैं, जिससे हमारा कलर भी सेफ रहता है और इसमें कलर अप्लाई अच्छे से होता है। अब मैं फेविक्रिल की मोल्डेड एयर ड्राई क्ले ले लेता हूँ, जिसमें मुझे बनाना है रोज़। तो इस तरीके से देखिए रोज़ को बहुत अच्छे तरीके से देखिए आप किस तरीके से बना सकते हैं।
मेरे हाथ को, फिंगर्स को आप इस तरीके से बहुत ही ऑब्जर्व करके देखिए कि रोज़ आपको क्ले से किस तरीके से बनाना होता है और कितना ब्यूटीफुल आप इस तरीके से लुक दे सकते हैं। तो एक छोटा सा जैसे मैंने पीस लिया, उसको राउंड सर्कल में घुमाया और थोड़े थोड़े से पीस को मैं हल्का हल्का फोल्ड करके लगा रहा हूँ। जैसे लीव्स होती हैं रोज़ की, उस तरीके से एक एक लीव्स मैं इसमें इस तरीके से पेस्ट कर रहा हूँ, तो उससे हमारा एक रोज़ बन के आ जाएगा। तो आप लगाते रहिए, जितना बड़ा आपको साइज़ देना है रोज़ का उतने ही पीसेस आपको बढ़ाने पड़ेंगे, आपको उतना ही साइज़ उसका धीरे धीरे करके बढ़ाते रहना चाहिए। वैसे ही हमारा रोज़ बन के आएगा। छोटे पीस नहीं रखने, ना ही इक्वल रखने, आपको रोज़ के हिसाब से पहले छोटे पीस से शुरू करना है और बड़े पीस तक एंडिंग करनी है। आपको इसमें जितना बड़ा आपको रोज़ चाहिए उतना आप बना सकते हैं, लेकिन मुझे ज़्यादा बड़े रोज़ इसमें नहीं चाहिए, मुझे छोटे छोटे रोज़ इसमें अलग अलग तरीके से पेस्ट करने हैं। तो मैं इस तरीके से आप लोगों को बना के दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से आप रोज़ को बहुत ही ईजिली तरीके से बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल है और रोज़ आपका बहुत ही प्यारा लगने वाला है इस तरीके से बन के। तो कुछ इस तरीके से देखिए रोज़ को आपको बनाना है और ऊपर की तरफ जो जो लीव्स खिल के आती हैं वो आपको प्रेस नहीं करनी है, सिर्फ नीचे का एरिया प्रेस करना होता है आपको। तो बस ये देखिए कि ध्यान रखिए कि आप इस तरीके से क्ले को बनाएं। तो देखिए अगर आप फर्स्ट टाइम बिगिनर्स हैं तो थोड़ी सी आपको दिक्कत ज़रूर आ सकती है, बट अगर आप ऑब्जर्व अच्छे तरीके से कर लेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, क्योंकि मैं साथ ही साथ आपको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ कि आपको किस तरीके से इस चीज़ को बनाना होता है। कोई भी क्ले होती है, और ये देखिए क्ले मैंने इसमें कहीं भी कोई फेविकॉल नहीं लगाया है। बार बार आपको फेविकॉल इसमें लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये इस तरीके से अपने आप ही ये पेस्ट हो जाता है, क्योंकि क्ले मैंने अभी जस्ट अभी मिक्स करी है और उसके बाद ही आप इसमें रोज़ बनाना शुरू कर देंगे तो वो ऑटोमेटिक इसमें अपना पेस्ट हो जाती है। अब जो एक्स्ट्रा जो बैक साइड थी वो मैंने उसको कट कर लिया ताकि मुझे पेस्ट करने में आसानी रहे। और देखिए कुछ इस तरीके से ये पेस्ट करने के लिए हमारा रेडी है। अब पेस्ट मैं कर रहा हूँ फैब्रिक ग्लू से, फेविकॉल या फैब्रिक ग्लू आप कोई भी ले सकते हैं, उससे आपको एक क्ले को पेस्ट करना होता है और बहुत अच्छे तरीके से ये पेस्ट हो जाती है। ज़्यादा हाथ से इसको प्रेस नहीं करना है, बट कोशिश करिए कि इधर उधर डिज़ाइन से हल्का हल्का दबा दबा के उसमें हल्का सा प्रेस आ जाए कि जिससे वो अच्छी तरीके से पेस्ट हो जाए। अब जैसे मैंने रोज़ बना दिया है तो उसके बाद मैं क्ले को हल्का हल्का फ्लैट कर रहा हूँ, जिससे मैं जो इसमें क्ले का जो टूल आता है देखिए लीफ का, इस तरीके से उसको मैं यूज़ कर पाऊँ। तो देखिए ये जो टूल्स हैं क्ले टूल्स होते हैं, तो इस तरीके से आप अपने क्ले में यूज़ कर सकते हैं। ये लीफ का डिज़ाइन है, तो देखिए मेरी इस तरीके से लीफ बन के आ गई है डिज़ाइनिंग। तो ये वाला अगर टूल आपको बाय करना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से इसको बाय कर सकते हैं। क्योंकि देखिए जो भी अगर हम कोई वर्क करते हैं तो हमें थोड़े बहुत उन चीज़ों के टूल्स ज़रूर चाहिए होते हैं। अगर आप कोई भी क्ले वर्क कर रहे हैं और आपको कोई भी डिज़ाइन देना है, कुछ देना है, तो टूल्स की ज़रूरत आपको कहीं ना कहीं पड़ी जाएगी। क्योंकि आप जब धीरे धीरे करके वर्क करते हैं तो उनके टूल्स होते हैं, या फिर कोई भी चीज़ें आपको थोड़ा सा बेस्ट अगर आपको दिखाना होता है तो वो चीज़ें आपकी ज़रूरत पड़ी जाती हैं, क्योंकि हर चीज़ आपके हाथ से नहीं बन सकती हैं। तो वैसे ही क्ले के कई सारे टूल्स आते हैं, मोल्ड्स आते हैं, वो काफ़ी सारे अवेलेबल हैं। मैंने उनके लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, तो आप उसको वहाँ से बाय कर सकते हैं कि क्ले में कौन-कौन से टूल्स का आप यूज़ कर सकते हो, मोल्ड का यूज़ कर सकते हो या उसमें क्या-क्या चीज़ें यूज़ होती हैं, वो सारी ही चीज़ें मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको दे रखे हैं कि और वहाँ से आप चेकआउट भी कर सकते हैं। आपको लोगों को कम से कम एक नॉलेज ही मिल जाएगी कि आपको क्ले के टूल्स में किस किस चीज़ों की यूज़ होती हैं। जैसे अब मैं देखिए एक ये इस तरीके का टूल भी यूज़ कर रहा हूँ जो हमें क्ले में काफ़ी हेल्पफुल रहता है, क्योंकि हर चीज़ में फिंगर का यूज़ नहीं हो पाता, कहीं हमने फिंगर से कर लिया, कहीं हमने किसी टूल से कर लिया। क्योंकि जब हम क्ले का कोई भी वर्क कर रहे होते हैं तो हमें फिनिशिंग का हमें बहुत ध्यान रखना होता है। तो फिनिशिंग आपकी तभी आएगी जब आप अच्छे तरीके से उसको यूज़ करेंगे और चीज़ को समझेंगे कि कहाँ हमें टूल्स का यूज़ करना है, कहाँ हमें हाथ से यूज़ करना है। तभी आप देखिए धीरे धीरे करके इन चीज़ों में प्रोफेशनली आप इसमें काम कर सकते हैं। क्योंकि मैं स्पेशली जो मैं आज बता रहा हूँ वो सिर्फ एक बिगिनर्स को एक तरीके से सिखाने के लिए, क्योंकि मेरे को अलग से सिखाने का नहीं मिलता है मौका, क्योंकि मैं इस तरीके से ही आपको आप लोगों को सिखा सकता हूँ कि मैं किस तरीके से वर्क करता हूँ। और इस तरीके की जो bottles मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ, मैंने इस तरीके की 80 bottles ऑल ओवर इंडिया में सेल कर चुका हूँ। क्योंकि इस तरीके की देखिए बॉटल सबसे ज़्यादा सेल होती हैं, चाहे वो डिज़ाइन कोई भी हो, कोई भी मैटर नहीं करता कि डिज़ाइन आपने क्या बनाया है, बट वो कितना परफेक्ट आप लोगों ने बनाया है वो मैटर करता है। और उसको आप कहाँ किस तरीके से सेल कर रहे हैं, आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने सोशल साइट्स में लोगों को शेयर कीजिए और अपने वर्क को दिखाइए। देखो कि कितने लोग बॉटल वर्क बना तो लेते हैं, कहते हैं कि भाई हमने बॉटल वर्क बनाया है, कितना अच्छा लग रहा है और कैसे मतलब हमारा सेल होगा, किस तरीके से होगा, कैसे और लोग बेच लेते हैं। तो देखिए कितने लोगों को ये नहीं ध्यान देते हैं कि कितनों का वर्क ऐसा होता है कि वो एक सेल करने के लिए लायक नहीं होता है, क्योंकि अपने वर्क को उस तरीके से बनाना पड़ता है कि आपका वर्क कोई अगर देखता है तो वो चीज़ देखे कि हाँ भाई ये यूनिक लग रहा है और कितना फिनिशिंग से बनाया है, काफ़ी अलग है। तो ये चीज़ें अगला आदमी जो भी कोई बायर्स होगा वो इन चीज़ों को देखेगा। आपने कोई भी डिज़ाइन बनाया, आपने देखा और उसको अच्छे तरीके से आपने वो चीज़ फील दिया ही नहीं बॉटल में, और आप सोचेंगे कि हमारी बॉटल हमारे हिसाब से वो अच्छी तो होती है, बट ये कि ख़रीदने वाले के हिसाब से अच्छी नहीं होती है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है कि जब भी आप कोई भी बॉटल बनाएं तो आप ये सोच के बनाएं कि अगर मैं ही ख़रीदार हूँ इस बॉटल का तो मैं क्या इस बॉटल को ख़रीद सकता हूँ या नहीं, और क्या इस प्राइस में ये वर्थ है या नहीं कि मैं जो प्राइस दूसरों को बता रहा हूँ उस प्राइस में ये बॉटल बिकेगी या नहीं। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है, समझना होता है और बॉटल को अपना इस तरीके से डेकोरेट करिए और अपना प्रेजेंस पूरा इस तरीके से उसमें बॉटल में दिखाइए, अपनी मेहनत दिखाइए उस पर कि आप बॉटल को अगर कोई प्राइस अगर आप लेते हैं तो वो, वो प्राइस उस बॉटल पे बैठ रहा है या नहीं और उस बॉटल के लायक वो है या नहीं प्राइस के लिए। तो इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना होता है। और सबसे मेन है कि आपका वर्क।
वर्क आपके बॉटल में अच्छा होना चाहिए। वर्क कुछ भी हो, चाहे आप क्ले वर्क करो, कोई पेंटिंग करो, या आप नेचुरली नॉर्मली कुछ भी आप ड्रॉ कर रहे हो, कुछ बना रहे हो, बस वो अच्छा होना चाहिए, जिससे सामने वाला देखे आपकी बॉटल को तो उसको लगे कि हाँ आपने बॉटल में मेहनत करी है और ये काफ़ी अलग है, कुछ डिफरेंट है और इसमें मेहनत करी हुई है, तो वो चीज़ें इसमें दिखनी चाहिए। वो अपनी मेहनत इस तरीके से दिखाई है उसमें, क्योंकि जल्दबाजी मत करिए, क्योंकि कितने लोगों को मैंने वर्क देखा है, यूट्यूब पे भी देखा है और लोग इस तरीके से दिखाते हैं लेकिन उनका वर्क उतना अच्छा नहीं होता है। तो इस चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना होता है, क्योंकि इतनी डिटेलिंग कोई नहीं बताएगा किसी भी वीडियो में, बस आपके वर्क को बोलेगा अच्छा है अच्छा है, या फिर आप किसी को भी आप पोस्ट कर देते हैं कि भाई आपने पोस्ट कर दी अपनी बॉटल और लोगों के कमेंट से आप देखेंगे कि वो उन्होंने बोल तो दिया अच्छा, लेकिन आप वाकई में देखिए कि वो क्या वाकई में अच्छा है या नहीं। इस चीज़ को आपको डिपेंड करना पड़ता है कि आपका वर्क कितना अच्छा है। उस तरीके से धीरे धीरे आप bottles को बनाएंगे, उसको अच्छे से डेकोरेट करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखेंगे तो आपकी बॉटल सेल होने में आएगी। बस उस तरीके से होनी चाहिए और इन चीज़ों का ध्यान बस आपको टाइम देना होगा। अब देखिए मैंने दोनों ही तरफ मैंने क्ले का वर्क पूरा कंप्लीट कर लिया है और उसको भी मैंने वाइट कलर में कर दिया है। देखिए तो इस तरीके से वाइट कलर करने के बाद मैंने जो प्राइमर कर दिया, अब उसमें कलर अप्लाई करूँगा। तो कलर हम एक्रेलिक कलर का यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो डायरेक्ट ऑयल पेंट का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बाद में वार्निश वार्निश की कोई दिक्कत आती है तो आप डायरेक्टली ऑयल पेंट का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उसमें वार्निश की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अभी मेरे पास कलर है एक्रेलिक के, तो मैं एक्रेलिक कलर का यूज़ करूँगा और जब ये ड्राई हो जाएगा तो मैं लिक्विड वार्निश करूँगा। तो इस तरीके से आप इसमें कलर का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अब जो रोज़ है, रोज़ पे मैं रेड कलर का अप्लाई कर रहा हूँ। बहुत ही हिसाब से आपको कलर करने होते हैं, तो कुछ इस तरीके से आप इसको कलर को अप्लाई करिए। और जब ये आपका फर्स्ट कोड हो जाए कलर का, तो आपको सेकंड कोड और थर्ड कोड भी करना होता है। कलर को आपको देखना पड़ेगा कि थर्ड कोड की अगर इसमें ज़रूरत पड़ रही है, नीड है, तो आप थर्ड कोड करिए, नहीं तो सेकंड कोड आपको करना ही होता है। अब देखिए थोड़ा सा इसमें मैंने पिंक कलर लिया है स्पंज फोम में, इस तरीके से हल्का हल्का रोज़ में टैप करूँगा, जो हमारा रोज़ थोड़ा सा और भी नेचुरल तरीके से दिखे। तो इस तरीके से देखिए हल्का हल्का मैंने इसमें टैप कर दिया है और काफ़ी ब्यूटीफुल लगेगा। जब ये पूरा फाइनल लुक आप देखेंगे तो बहुत ही ब्यूटीफुल आने वाला है इसका। अब हम मुझे करना है येलो कलर, तो जो मैंने लेस बनाई थी वहाँ पे मैं येलो कलर को अप्लाई कर रहा हूँ। और जो मैं येलो कलर करूँगा उसको भी मुझे डबल कोट करना होगा, तभी कलर में फिनिशिंग आएगी, नहीं तो बिल्कुल सिंपल सिंपल दिखता है और फेडेड दिखेगा। तो आपको कलर को थोड़ा सा अच्छे से दिखाना है तो डबल करना पड़ेगा। अब मैं मुझे करना है ग्रीन कलर, तो जो मैंने लीफ लगाई हुई है वहाँ पर मुझे अप्लाई करना है ग्रीन कलर। तो कुछ इस तरीके से देखिए आपको ग्रीन कलर यूज़ करना होता है। बस आप ब्रशेस का ध्यान रखिए कि अगर आपका कोई बारीक चीज़ है तो वहाँ पे आप जीरो नंबर का या फिर वन नंबर के राउंड ब्रशेस का यूज़ कर सकते हैं, जिससे हमारा जो ब्रश चले वो उतने ही एरिया में चले, आपका इधर उधर कलर नहीं लगे। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है, क्योंकि बारीक काम होता है तो उसमें आपको बहुत फोकस करना पड़ता है कि हम कहाँ किस जगह पे कौन सा ब्रश का हमें यूज़ करना होता है। तो इस तरीके से देखिए मेरी पूरी बॉटल अब फाइनली कंप्लीट होने ही वाली है और कलर जब ये ड्राई हो जाएगा तो उसके बाद हम इस करेंगे इसमें वार्निश। तो देखिए अभी से ही ये हमारी बॉटल काफ़ी अच्छी लगने लगी है। और फाइनली देखिए मैंने पूरा कलर कर दिया है और बैकग्राउंड मैंने इसको वाइट ही रहने दिया है, मतलब इसमें मैंने एक्रेलिक कलर कर रखा है, हल्का सा लाइट ब्लूइश मैंने इसमें इफेक्ट दिया हुआ है, जो आपको मैं वीडियो में नहीं दिखा पाया हूँ, बट मैंने उस पर कर दिया है, जिससे हमारी जो बॉटल है वो थोड़ी अच्छे से हाईलाइट हो और जो ये लेस है, टेक्सचर है, वो हमें दिख जाए। और बाद में मैंने इसमें वार्निश कर दिया था, डेकोर वार्निश का। तो दोस्तों I hope आप लोगों ने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। इस तरीके की वीडियोस आगे भी मैं आप लोगों के लिए और लेके आने वाला हूं। तो अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस तरीके की वीडियोस मैं अपने चैनल में लेकर आते रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.